क्या हाल है मेरे प्यारे छात्रों, ठीक ठाक है ना? ठीक होना ही चाहिए। आज मेरा मन है ना कि मैं आपको कम से कम पाँच सवाल बताऊं और ऐसे पांच सवाल बताऊं जो अलग अलग चैप्टर से हों, यानी एक चैप्टर से एक सवाल, तो पांच चैप्टर से पांच सवाल मैं आज लेने वाला हूं। तो मेरे बुद्धि विवेक के अनुसार जो सवाल परीक्षा में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आज मैं वही सेलेक्ट किया हूँ और वही बताऊंगा। तो चैप्टर नंबर दो, तीन, चार, पाँच और छः, दो से लेकर के छः तक के चैप्टर में से एक एक सवाल मैंने खींच लिया और वो आज आपकी वीडियो में दे रहा हूँ। तो जिन लोगों के पास समय है, पेशेंस है, कलम कॉपी लेकर के बैठ जाएं, इत्मीनान से वीडियो देखें, रोकें, देखें, रोकें, देखें, रोकें, सॉल्व करें। और जैसे मैं अध्यापक हूँ, मैंने कहीं से सीखा होगा तभी ना आज पढ़ा रहा हूँ। तो आज आप मेरे से सीख करके खुद कॉपी पर सॉल्व करना और ये महसूस करना कि अब तुम टीचर हो गए, देखो तुम कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो। अगर मेरे से सीख के तुम खुद अपने घर पे कर सकते हो तो मैं मानता हूँ कि परीक्षा में भी कर सकते हो, और परीक्षा में कर सकते हो तो जो चाहते हो वो पा सकते हो, समझे। और हाँ, किसी को लगता है कि गणित में एकदम से वो बकलोल है, या किसी को लगता है कि बहुत अच्छे नंबर की उसको ज़रूरत है, तो वो मेरे फ़ोन नंबर पर कॉल करके इस पर हमारा कोर्स ले ले। timetable आ गया, मैथ का सीजन भी आ गया, तो भैया फ़ोन करिए इस पर। दो सौ रुपये में मैं आपको ऐसी वीडियोस दूंगा, ऐसी वीडियो दूंगा जिनके अंदर सिर्फ वही सवाल बताया गया है जो आपके एग्जाम में बार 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 आता है। तो भैया आपका कोई भाई, दोस्त, रिश्तेदार, पड़ोसी ऐसा है जो गणित में फेल होने की स्थिति में आ गया है, तो उसको पास कराने की स्थिति में आप लाएंगे। आपका भाई, पड़ोसी, दोस्त, रिश्तेदार जरूर पास होंगे अगर आप चाहेंगे तो। तो चलिए आज का सवाल शुरू करते हैं। पांच सवाल, पता नहीं कितने मिनट की वीडियोस होगी, सेलेक्ट करते हैं। पहला सवाल चैप्टर नंबर टू से, sine inverse one minus x, sine inverse one minus x minus दो साइन इनवर्स एक्स बराबर पाई बाई टू। क्लियर है ना यही? हाँ, sine inverse one minus x minus दो साइन इनवर्स एक्स बराबर पाई बाई टू। तो एक्स का मान क्या होगा?
हम्म तो यक्स का मान क्या होगा यही बताना है, और ये दो नंबर में पूछा था भैया, कई बार ये आया भी है। मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश के किसी न किसी जनपद में इस बार भी आएगा, तो क्यों ना आपको मैं बताऊं। देखिए ध्यान से देखिए कैसे होगा। साइन इनवर्स एक्स की जगह पर क्या कुछ दूसरा चीज रख दो। मान लो तुम रखना चाहते हो थीटा, क्या रखना चाहते हो? थीटा रखना चाहते हो भाई। तो चलो देखो, माना साइन इनवर्स एक्स बराबर थीटा, तो x का वैल्यू अगर निकालोगे तो x बराबर क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स इधर चला जाएगा तो बन जाएगा sine theta. Sine inverse x की जगह पे थीटा, अगर जरूरत पड़े तो x की जगह पे साइन थीटा। अगर ये दो लाइन तुम समझ चुके हो तो बाकी सारी लाइन समझ में आएगी, ये मेरा वादा है। आगे देखिए, ये जिसे के ऊपर मेरा हाथ है इसको देखो और यहाँ चुपचाप लिख दो, कुछ मत करो। मेरे हाथ के नीचे जिसको छिपाया गया इसको पूरा खींच के यहाँ लिख दो, माइनस को भी लिख दो, दो को भी लिख दो। साइन इनवर्स एक्स की जगह पर क्या है, थीटा है। देखो इतना का वैल्यू, इतना का वैल्यू थीटा लिख दिया, थीटा बराबर पाई बाई टू। यहाँ तक क्लियर है भाई, कोई टेंशन ना? ना कोई टेंशन नहीं, एकदम मस्त। ये फिर देख के इसको यहाँ नीचे लिखो, पाई बाई टू देख के लिखो, माइनस दो थीटा दाहिने पक्ष में जाएगा, प्लस दो थीटा होगा। अभी तक मैंने कोई मुश्किल काम नहीं किया जो आपको समझ में ना आए। मैंने सिर्फ ऊपर की लाइनों को देखा, नीचे लिखा, मैं बता रहा हूँ कैसे। देखो ये यहाँ, ये यहाँ, माइनस भी यहाँ, अब ये माइनस इधर गया प्लस हो गया, दो थीटा को इधर लिख दिया हूँ, पाई बाई टू तो अपनी जगह पे है, बराबर अपनी जगह पे है, ठीक है। अगली लाइन में साइन को ले जाएंगे इधर, तो साइन इनवर्स जब इधर जाएगा तो बन जाएगा साइन है, तो वन माइनस एक्स बाएं पक्ष में रखेंगे बराबर साइन, ब्रैकेट में इन दोनों को लिख दीजिए, पाई बाई टू प्लस दो थीटा। अब आपको चतुर्थांश का नियम याद होगा, तो साइन नब्बे प्लस थीटा क्या होता है, साइन नब्बे प्लस थीटा क्या होता है, कास थीटा। दूसरे चतुर्थांश में साइन का वैल्यू धनात्मक होगा ना, तो साइन नब्बे प्लस थीटा कास थीटा है मेरे चेला।
वन माइनस एक्स बराबर कास थीटा, थीटा का मान क्या, दो थीटा है, साइन नब्बे प्लस दो थीटा कास दो थीटा हो गया। क्लियर। अच्छा अब देखिए कास दो थीटा का ऐसा फार्मूला, ऐसा फार्मूला लिखो कि वो साइन के रूप में दिखाई दे। तो चलिए लिख दिया जाए। तो वन माइनस एक्स बाएं पक्ष में था रहेगा, कास दो थीटा का मैं ऐसा लिखने वाला हूँ सूत्र जो साइन के रूप में चेंज हो जाए। तो क्या होगा, वन माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा हो गया। दोनों पक्षों से वन और वन कट जाएगा, प्लस वन प्लस वन, बचा आपका माइनस एक्स बराबर माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा। दोनों ओर से माइनस माइनस कट गया, एक्स बराबर दो साइन स्क्वायर थीटा, एक्स बराबर दो साइन थीटा का मान कहाँ बेटा, साइन थीटा का मान देखो क्या, एक्स, साइन थीटा की जगह पर एक्स, तो यहाँ साइन स्क्वायर है तो जाके एक्स स्क्वायर। क्लियर, अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है? कमेंट में लिखो, मजा आएगा तभी जब अंदर से कमेंट करते रहोगे। अब देखो एक्स को लेके भाग जाओ दाहिने पक्ष में, तो यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो जीरो लिख देंगे, जीरो बराबर दो एक्स स्क्वायर, एक्स को इधर लेके भागो, एक्स माइनस एक्स हो गया, जीरो बराबर यहाँ से एक्स कॉमन लो, क्या बचेगा दो minus x, sorry two x minus one, क्या बचेगा टू एक्स। रुकिए एक मिनट, मैं पहले इसको मिटा लूँ। हम्म हाँ, जीरो बराबर अगर हम यहाँ से एक्स कॉमन लेते हैं तो बचेगा two x minus one. Clear है। अब क्या होगा इसके आगे, इसके आगे देखिए एक बार एक्स बराबर जीरो, एक बार इतना बराबर जीरो, द्विघात समीकरण कक्षा आठ में नौ में पढ़ाया गया भैया, भूल जाते हो। एक बार एक्स बराबर जीरो और एक बार टू एक्स माइनस वन बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर आ जाएगा प्लस वन, एक्स बराबर हो जाएगा वन अपान टू। तो ये हुआ आपका आंसर। एक बार जीरो आया एक्स का मान, एक्स का मान एक बटे दो आया, तो यही दोनों आंसर है। अब देखो बेटा, बोर्ड परीक्षा की कॉपी तुम लिख रहे हो और मैं तो सिर्फ तुम्हें समझा रहा हूँ, तो मेरे लिखने के तरीके में तुम्हारे लिखने के तरीके में फ़र्क होगा। क्यों बताता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं बिना कुछ मिटाए पूरे श्यामपट्ट पर लिख के आपको सवाल समझा दूँ, ताकि इधर कुछ लिखूँ तो इसकी ज़रूरत पड़े तो मैं दिखा सकूँ। लेकिन आपको परीक्षा की कॉपी में लिखना है, किसी स्टूडेंट को तो समझाना है नहीं कि वहाँ तो आप टीचिंग का काम कर नहीं रहे हो। तो आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ये लाइन ऐसे हल हो गई। तो ये जो आखिरी लाइन है, इसके बाद मैं चला गया हूँ यहाँ, तो आप यहाँ बगल में नहीं जाइएगा, आप इन सारी लाइनों को इसके नीचे ही लिखना। आपका पेज ख़त्म हो जाए तो पेज पलट के उस पार चले जाना। मेरी तरह से नहीं बगल में जाओ, बगल में कॉपी बड़ी लंबी होती है तो बगल में लिखो, समझे। ठीक इसके नीचे इसको लिखना, ध्यान ये देना, जैसे देखो मेरा बराबर का चिन्ह एक सीध में है ना, बराबर का चिन्ह देखो एक सीध में है। आप हमेशा ये कोशिश करना कि जो बराबर का चिन्ह होगा वो एक सीध में रहे। मैंने क्या गलती किया, ये दोनों एक सीध में है, ये तीनों एक सीध में, लेकिन ये वाला इधर आ गया, फिर ये ये तो इसको जितना ज़्यादा मेंटेन करके रखोगे कि बराबर का जो सिंबल है ना, बराबर का सिंबल जो है ना, वो एक सीध में बीच में रहे, उसके दाएं बाएं वाले दाएं बाएं होते रहें। अगर इस चीज़ को संभाल के लिखते हो तो दैट इज इम्प्रेसिव कॉपी, वो इम्प्रेसिव कॉपी मानी जाएगी। और अगर आपने अपने लिखावट से, लिखावट के स्ट्रक्चर से टीचर को इम्प्रेस कर दिया तो वो आपकी हर लाइनों पर निगाह नहीं दौड़ाएगा, यहाँ माइनस प्लस स्क्वायर क्यूब लगा है सही से नहीं, सब ना, वो स्ट्रक्चर देखते ही ये समझ लेगा कि ये लड़का मेधावी छात्र है, ब्रिलियंट छात्र है, सब कुछ पता है, काफ़ी मेहनत किया हुआ है। और दो नंबर का दो नंबर पूरा दाग ऐसे देगा, अगले सवाल पे चला जाएगा। तो बाबू तुम क्लास में किसी को इम्प्रेस करने के लिए पता नहीं क्या क्या कर गुजरते हो, तुम अपने एक एग्जामिनर टीचर को इम्प्रेस करने के लिए अपनी कॉपी में जो भी कर सकते हो कर देना, समझे। तो बस आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। मज़ा आए तो मज़ा लेते रहो कमेंट करके, ठीक है। कुछ लोग बहुत बनते हैं, कहते हैं आप भी हो मेरे लिए तो एकदम खेल है, ये सवाल आप भी का है, यक्स का मान निकालना है, वीडियो रोको, अपने से सॉल्व करो, देखो देखो तुम कर पाते हो, नहीं कर पाओगे। आप कर भी पाओगे तो तुम्हारा सवाल का जो आंसर आएगा वो इधर उधर आ सकता है। इस वजह से मैं कहता हूँ कि जो भी मैं पढ़ाऊँ या कोई भी टीचर पढ़ाए उसको पूरा देखना चाहिए। भले आपका आव्यूह चैप्टर बहुत अच्छे से तैयार होगा, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि आव्यूह का वो सवाल भी आपको तैयार होगा जो सवाल मैं बता रहा हूँ, ये ज़रूरी नहीं। तो इस नाते अगर अपना ज्ञान चेक करना चाहते हो तो पहले ही वीडियो रोक दो और अपने से सॉल्व करो। सवाल दिख रहा है, यक्स का मान निकालना है, ठीक है, और उसका जब उत्तर आ जाए तब मेरा SOLUTION देखना, फिर मिला लेना, समझे। और जो लोग नहीं इसको करना जानते हैं वे मेरे साथ इस वीडियो का एंजॉय करें, और मैं जानता हूं कि मैं बहुत अच्छे से इसको समझा लूँगा, तो आप भी समझिए कि आप बहुत अच्छे से समझ लेंगे, ठीक है। <clears throat> देखो भाई, एक आव्यूह यहाँ है, एक बीच में है, एक सबसे किनारे है। ये तनी मोटा है, ये पतला है, सुता हुआ है, और ये पतला एक खड़ा है। समझ लो एक आदमी है, बीच वाला खूब ऐसे जबर है, ठीक है। एक आदमी है जो ऐसे है, एकदम पसर गया है, और एक ऐसे जो एकदम हाथ पैर सीधा करके सोया है, और एक ऐसे जो हाथ पैर सीधा करके खड़ा है। एक दो तीन स्टेप, एक दो तीन स्टेप, इन तीनों का आपस में गुणा करना है, तब जा कर के हमें पता चलेगा एक्स की वैल्यू क्या है। तो भाई साहब, मेरा जो स्टाइल है, बस आप मेरे स्टाइल को समझिए। हाँ, जैसे मान लीजिए ऐसे ऐसे नॉर्मल आव्यूह की बात करें तो तीन गो रहता, तो पहले हम इसका इसमें गुणा करेंगे। जब इन दोनों का गुणा आ जाएगा तो उसका एक अलग आव्यूह बन जाएगा। तो ये जो इन दोनों का गुणा इसमें चला गया, ठीक है, और ये वाला बगल में है, तो फिर इन दोनों का जब गुणा करेंगे तब जा कर के लास्ट में हमारा आंसर आएगा। तो हम करने क्या वाले हैं, समझ लीजिए एक दो तीन आव्यूह है, पहले इसका इसमें गुणा करेंगे, ठीक है, बगल में इसको लिखते जाएंगे। जब इन दोनों का आंसर आ जाएगा तो इसके आंसर से फिर इसमें गुणा करेंगे, तब मेन आंसर आएगा। तो आपने समझ लिया कि काम कैसे कैसे होना है, काम कैसे कैसे होना पता चल गया। अब वो मैं काम करने जा रहा हूँ, जरा ध्यान देना, नहीं तो गड़बड़ा जाओगे। देखो, इसमें का पहले एलिमेंट का गुणा पहले से, बीच वाले का बीच वाले से, लास्ट वाले का लास्ट वाले से करके इकट्ठा लिखेंगे एक जगह, एक गुच्छा में। बताता हूँ कैसे। देखो, यक्स का एक में करेंगे तो यक्स एक में यक्स आया, माइनस पाँच का जीरो में करेंगे तो जीरो हो गया, जीरो को लिखने की कोई ज़रूरत नहीं। माइनस वन का दो में करेंगे तो माइनस वन गुणे दो माइनस दो आएगा, तो यहाँ लिखेंगे। अभी एक एलिमेंट हुआ, कितना, एक गो हुआ। अब ऐसे इन तीनों का इसमें, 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 इसका हो गया, तो इसको भूल जाइए, इसको ढक दीजिए। पहले का पहले से, बीच वाले का बीच वाले से, आखिरी वाले का आखिरी वाले से, बस इतना याद रखना। तो यक्स का जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो लिखने की कोई ज़रूरत नहीं। माइनस पाँच का दो में करेंगे तो पाँच दूना दस, माइनस दस।
माइनस वन का जीरो में करेंगे तो जीरो हो जाएगा, लिखने का कोई मतलब नहीं। हो गया। अब इसमें हो गया, इसमें हो गया, अब ये वाला बाकी है तीसरा स्तंभ, तो फिर इसमें पहले का पहले से, बीच वाले का बीच वाले से, आखिरी वाले का आखिरी वाले से, ठीक है। तो यक्स का दो में करेंगे तो दो यक्स, माइनस पाँच का वन में करेंगे तो माइनस पाँच, और माइनस वन का तीन में करेंगे तो माइनस तीन। अब आव्यूह बंद है, ठीक है। तो एक अवयव, दो अवयव, तीन अवयव, एलिमेंट अंग्रेजी में बोलते हैं, एक एलिमेंट, दो एलिमेंट, तीन एलिमेंट। और जो बगल में खड़ा है ये खड़ा रहेगा चुपचाप, हाँ ठीक है भाई, ठीक है भाई। अगली लाइन में देखिए माइनस पाँच, माइनस तीन, माइनस आठ लिख सकते हैं, चाहे तो मिटा के यहीं लिख दे, लेकिन एक लाइन बढ़ा लीजिए, सवाल का खूबसूरती बढ़ जाएगा। उतार लो देख के, एक्स माइनस टू माइनस दस और दो एक्स माइनस पाँच माइनस तीन माइनस आठ। इस बार मैंने कुछ किया नहीं, इसको देख के यहाँ लिख दिया, इसको देख के यहाँ लिख दिया, इसको देख के यहाँ, इन दोनों को जोड़ के यहाँ, इसको भी देख के लिख देंगे बराबर जीरो। कहते हैं ना, हमें तो अपने एग्जामिनर को जो मेरी कॉपी चेक करेगा उसे हमें क्या करना है, इम्प्रेस करना है। तो हम अपना इम्प्रेसिव दिमाग लगाएंगे। हम चाहते तो यहीं डायरेक्ट माइनस आठ लिख सकते, लेकिन एक लाइन बढ़ा लिए ना तो एग्जामिनर को लगेगा लड़का विधिवत सॉल्व किया है, एकदम विस्तार से किया है। अब फिर इसमें एक आव्यूह है और एक खड़ा वाला, फिर इसका इसमें गुणा होना है, इसका इसमें गुणा होना है। होगा कैसे? पहले का पहले से, बीच वाले का बीच वाले से, आखिरी वाले का आखिरी वाले से, यही नियम होता है, ठीक है। तो चलिए करते हैं। X माइनस दो का x में करेंगे तो x गुणे x तो x स्क्वायर, और x गुणे माइनस दो तो माइनस दो एक्स, क्लियर। बीच वाले का बीच में करो दस चौक चालीस, माइनस दस गुणे माइनस चार, माइनस दस गुणे चार माइनस चालीस। इसका करो इसमें वन गुणे टू एक्स हो जाएगा टू एक्स, और वन गुणे माइनस आठ तो माइनस आठ बराबर जीरो। आव्यूह का सिंबल लगा भी सकते हो ऐसे, ठीक है, और नहीं भी लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि ये सारे एलिमेंट अब एक में आ गए, इस वजह से आव्यूह का सिंबल लगाने का कोई औचित्य नहीं है। लगा देंगे तो कोई गलती नहीं माना जाएगा, लेकिन देखिए हम फिर मिटा रहे थे, लगा रहे थे, हो गया। अब क्या करिए बाबू, plus two x minus two x cut के गर्दा हो जाएगा, खत्म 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 खत्म, tata bye bye, Rahul Gandhi वाला डायलॉग। एक्स स्क्वायर माइनस चालीस माइनस आठ हो जाएगा माइनस अड़तालीस बराबर जीरो। माइनस अड़तालीस को दाहिने पक्ष में फेंक दीजिए उधर, तो एक्स स्क्वायर बराबर प्लस अड़तालीस, तो एक्स स्क्वायर बराबर सोलह तीन अड़तालीस, सोलह गुणे तीन, वर्गमूल लेंगे तो एक्स बराबर प्लस माइनस सोलह का वर्गमूल चार होगा, तीन का नहीं होगा तो ऐसे रह जाएगा, चार कड़ी में तीन। ये हुआ आपका आंसर। बहुत सुंदर है। मैंने इसको यहाँ लिखा, आप यहाँ मत लिखना, इसको आप इसके नीचे लिखना। बोर्ड परीक्षा कॉपी में दाहिने बाएं नहीं जाना, सीधे ऊपर से नीचे जाना है। पेज खत्म, पलट के फिर जाओ अगले पेज पे, कोई कंजूसी नहीं। और लिखने का तरीका में ज़्यादा सुंदरता हो, ज़्यादा ढंग हो। बराबर का चिन्ह देखिए मैंने थोड़ा इधर कर दिया, थोड़ा इधर कर दिया, थोड़ा इधर कर दिया, लेकिन आप ऐसा करना, बराबर का चिन्ह एक सीध में रहे, पहले से ही सोच के लिखना। ऐसा अभ्यास करो, ऐसा प्रैक्टिस करो कि बराबर का चिन्ह एक सीध में, जैसा कि ये है मेरा, देखो ये तीनों है ना एक सीध में। तो प्रैक्टिस जितना बेहतर होगा उतना बेहतर आपको मिलेगा। अगला सवाल करते हैं। अब यहाँ पर जानते हैं ये सवाल चौथे चैप्टर का है। यहाँ पर प्रॉब्लम जानते हो क्या है? कंफ्यूजन। कंफ्यूजन का मतलब बताता हूँ। पढ़ने वाले लड़के भी इसमें फंसते हैं, जानते हो क्यों? सारणिक दिया है, बराबर जीरो सिद्ध करना रहता है, कभी कभी बराबर कुछ दिया रहता सिद्ध करने के लिए, तो वो तो ठीक है, वो तो बच्चों को थोड़ा समझ में आता है कि चलिए इतना लाना ही लाना है, इतना लाना ही लाना है, दिमाग लगा के कर देते हैं। बट इसमें देखिए, इसमें बोला है गुणनखंड के रूप में व्यक्त करना है। अगर आपको नहीं पता है गुणनखंड के रूप में व्यक्त कैसे किया जाता है तो भाई कंफ्यूजन तो होगा ना। तो वही चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, गुणन और खंड। गुणन का मतलब गुणा और खंड का मतलब टुकड़ा। हाँ, तो गुणा के रूप में टुकड़ा टुकड़ा करके अगर आपने व्यक्त कर दिया तो समझ लीजिए कि वो हो गया गुणनखंड। गुणा के रूप में टुकड़ा टुकड़ा, टुकड़ा टुकड़ा मतलब छोटा छोटा भाग, समझे। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई कहे बारह का गुणनखंड कीजिए, तो गुणा के रूप में टुकड़ा टुकड़ा लिखो ताकि गुणा करने पे बारह आए। एक दो तीन चार, सॉरी एक दो दो तीन छः दो नौ बारह। देखिए ये सारे क्या है, टुकड़े टुकड़े हैं, टुकड़ा टुकड़ा टुकड़ा, चार टुकड़ा का गुणा बारह आया। तो इस नाते ये चारों क्या कहे जाएंगे, बारह के गुणनखंड। अब तो आप समझ गए ना कि इसका जो उत्तर आएगा वो गुणा गुणा के रूप में आएगा और छोटा छोटा टुकड़ा आएगा। तो अभी जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो इसका जो आंसर आएगा ना, उसे जब आप देखेंगे तब कहेंगे हाँ ये चीज़ तो मैंने कक्षा नौ में पढ़ा था, हाँ ये चीज़ तो मैंने कक्षा सात छः में आठ में पढ़ा था। तो चलिए दिखाते हैं और बताते हैं आपको। देखिए सबसे पहले बराबर का चिन्ह का ख्याल रखिए कि एक सीधे में जाए, <clears throat> इस बार हम ख्याल रखेंगे पहले से ही। अब आप देखिए यहाँ पर ए है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी ए है, तो इन तीनों लाइन में से ए कॉमन हो जाएगा, ए बी बी तीनों में से बी कॉमन हो जाएगा, सी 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 तीनों में सी है तो तीनों में से सी कॉमन हो जाएगा। तो भाई साहब हम इस चीज़ को ज़रूर कॉमन लेंगे, अगर कॉमन लेने का मौका मिलता है तो मौका गंवाना नहीं है। ए हुआ कॉमन, बी हुआ कॉमन, सी हुआ कॉमन, ठीक है। तो यहाँ बचेगा वन, यहाँ बचेगा ए, यहाँ होगा ए स्क्वायर, यहाँ बचेगा वन, यहाँ होगा बी, यहाँ होगा बी स्क्वायर, ऐसे यहाँ वन सी सी स्क्वायर। आगे समझ में? अभी तो एकदम आसान आसान काम है, इसके बाद ना थोड़ा जटिल काम होगा, देखते जाइए। ए बी सी रहने दीजिए, बराबर का चिन्ह बराबर की सीध में, इस बात का जरूर ख्याल रखना है। अब क्या करें, अब इसमें से इसको घटा देते हैं, इसमें से इसको, इसमें से इसको, ठीक है। फिर इसमें से इसको, इसमें से इसको, इसमें से इसको घटा देते हैं, ठीक है ना। तो करिए, वन में से वन घटेगा जीरो, ए में से बी घटेगा तो A minus B, A square में से बी स्क्वायर घटेगा तो A square minus B square, one में से वन घटेगा जीरो, बी में से सी घटेगा तो बी माइनस सी, इसमें से ये घटेगा तो B square minus C square. आखिरी वाला स्तंभ जैसे है वैसे रहने दीजिए। बगल में आपने अपना बगल में आपको अपना कारनामा लिखना पड़ेगा। कारनामा का मतलब क्या क्या किया आपने कि वो लाइन आ गया, क्या क्या किया। तो क्या क्या किया मैंने, पहले स्तंभ से दूसरा स्तंभ घटाया, तो लिखेंगे कॉलम वन को बदल दिया हूँ कॉलम वन माइनस कॉलम टू करके, और कॉलम टू को बदल दिया हूँ column two minus column three करके। कॉलम थ्री का मतलब तीसरा वाला स्तंभ घटाना है ये ना, इसमें से इसको घटाया यानी बीच वाले से लास्ट वाला घटाया। आगे बढ़ते हैं। अब फिर मेरे दिल में दिमाग में सारणी के सवाल में हमेशा कॉमन लेने के चक्कर में रहो, हमेशा जीरो बनाने के चक्कर में रहो। तो पहला हमने कॉमन ले लिया, फिर हमने अब जीरो भी बना दिया, फिर मुझे कॉमन लेने का मन कर रहा है। एक बार जरूरी नहीं कि एक बार कॉमन ले लिए तो दोबारा नहीं लोगे, हमेशा मुंह मारते रहो कॉमन लेने के लिए। अरे भाई कहीं मिल जाए कॉमन ले लो तो मिल जाएगा। फिर देखो जीरो एक ऐसा समंदर है, इस समुंदर में से कुछ भी कॉमन लिया जा सकता है। तो यहाँ समझो A minus B, A minus B इसमें भी है, इसमें भी है, ये तो समुंदर है ही, इसके अंदर तो सब कुछ है। तो ए माइनस बी पहली लाइन से कॉमन, ऐसे B minus C, B minus C इन दोनों में दिख रहा है और जीरो में नहीं दिख रहा है, लेकिन जीरो में तो पूरी दुनिया कॉमन हो सकती है। ठीक है, तो ले लीजिए, छोड़िएगा मत। ठीक है, ये लाइन खींच रहा हूँ मैं वैसे ही कि इधर का सवाल इधर, इधर का इधर। आप लोग का कॉपी भरेगा तो आप नीचे जाएंगे, पेज पलटेंगे, बगल में नहीं लिखेंगे। ठीक है, पहली बात बराबर के चिन्ह का ख्याल रखना है। ए बी सी पहले से था, इसमें से ए माइनस बी कॉमन लेना है और बीच वाले में से बी माइनस सी कॉमन लेना है। जो बच रहा है उसको लिखना है। क्या बच रहा है यहाँ जीरो, यहाँ ए माइनस बी पूरा कॉमन हो जाएगा तो वन बचेगा। और ये जानते हो ये एक चीज़ नहीं, ये दो दो चीज़ है। इसके अंदर दो गो कोष्टक छिपा, एक ठे ए प्लस बी और एक ए माइनस बी। तो ए माइनस बी तो आपने कॉमन ले लिया, तो सिर्फ यहाँ पर ए प्लस बी बचा होगा, याद रखना। Zero one A plus B, यहाँ भी लिखेंगे zero one B plus C. ठीक है, ये कॉमन हो गया है, तो यहाँ वन, यहाँ बी माइनस सी तो कॉमन हो गया, बी प्लस सी बचा, और ये वन सी सी स्क्वायर।
ठीक है बाबू, यहाँ तक क्लियर कट, बोलिए स्पष्ट हुआ यहाँ तक। अब क्या होगा, अब वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। देखिए क्या होता है, ये अपनी जगह पर ए बी सी, ठीक है, देख रहे हैं, और फिर A minus B, B minus C, यहाँ से यहाँ तक तो मैं देख के लिख दिया हूँ। अब बारी है प्रसार करने की। प्रसार कैसे होगा, जिस लाइन में जीरो है उसी लाइन को पकड़ के चलते चलते वहाँ रुकिए जहाँ पे जीरो नहीं है। तो यहीं पर जीरो नहीं है तो इसी को पकड़ के लाइए, वन को लाइए यहाँ पे, बड़ा कोष्टक के अंदर वन लिख दीजिए। अब वन पकड़ा गया तो वन जिस लाइन में है उसे पूरा छोड़ देना है। पहली लाइन में वन है और इधर आखिरी में भी वन है, तो इस वन की जितनी लाइनों से ये वन कनेक्टेड है उन दोनों लाइनों को छोड़ देंगे, ये ऊपर वाला लास्ट वाला, तो बचेगा ये और ये, तो इसका गुणा इसमें माइनस चिन्ह लगा के इसका गुणा इसमें, तो बी प्लस सी माइनस करके ए माइनस बी लिख दीजिए, माइनस ए प्लस बी लिखेंगे, लेकिन माइनस के नाते ये माइनस ए माइनस बी होगा, और यहाँ पर बी और बी कट जाएगा, plus B minus B cut गया, बचा सी माइनस ए, तो आपका क्या हो गया A B C, A minus B, B minus C, C minus A, one का तो गुणा हो गया, सी माइनस ए हो गया। तो ये देखिए यहाँ पर दो बातें ध्यान रखना है। बोला था ना गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए, तो देखो एक खंड, दो खंड, तीन खंड, चौथा खंड, पांचवा खंड, छठवां खंड, ए बी सी ये तीनों मिला के तीन खंड हो गया अलग अलग। फिर ये एक कोष्टक अलग खंड, दूसरा वाला कोष्टक अलग खंड हो गया, तीसरा वाला कोष्टक अलग खंड हो गया, तो गुणनखंड के रूप में हो गया। सबके बीच में गुणे का रिलेशन है, सब लोग खंड खंड में है, टुकड़ा टुकड़ा में है, हो गया ना। और हाँ, कभी कभी सवाल करते समय आप लोगों में से किसी का पहले सी माइनस ए आ जाएगा, उसके बाद ए माइनस बी आएगा, उसके बाद सी माइनस या बी माइनस ए आए, तो उसको ऐसे सीक्वेंस में लिखिए, ऐसे पहले लिखेंगे ए माइनस बी, फिर बी माइनस सी, फिर सी माइनस ए, एक स्टाइल में एक क्रम से आगे बढ़ना है। तो ये कहा जाएगा ढंग से लिखना। हाँ, समझ रहे हो ना। जैसे मान लो कोई भोजन करता है, भोजन आ गया, पानी वानी आ गया, सलाद वलाद आ गया, पापड़ भी आ गया, तो जरूरी नहीं कि भोजन करने वाला पहले रोटी और सब्जी ही खाए। अगर वो पहले पूरा सलाद खा जाता है, पापड़ खा जाता है, पूरा पानी पी जाता है, बाद में रोटी तोड़ता है, तो वो भी कहा जाएगा वो भोजन कर रहा है लेकिन उल्टा पलटा कर रहा है। ठीक है, तो हम भी आंसर लिखेंगे लेकिन सीधा लिखें, काहे उल्टा पलटा लिखें, तो इस बात का भी ध्यान रखना है, समझ गए। तो बराबर का चिन्ह एक सीध में रहा, अच्छे ढंग से रहा, साफ सुथरा रहा। हाँ, एक गलती और है, बुरा मत मानना भाई, एग्जामिनर कॉपी देखते ही कितना भी सही लिखे रहोगे वो एक नंबर काट लेगा, हर सवाल में से एक नंबर काट लेगा। ये सवाल जानते हो कितने नंबर का है? पाँच का। ये पाँच नंबर का सवाल जो मैंने बताया ये है। कुछ बच्चे क्या करेंगे, लिखते समय गलती कर देंगे, ऐसे इसको लिख देंगे, ऐसे कर देंगे, ए माइनस बी को लिख देंगे पहले बी माइनस सी, ऐसे है बी माइनस सी। तो इसको आप कलम से लिख दिए तो, तो मिटेगा नहीं, पेंसिल तो है नहीं, तो ऐसे बनाएंगे इसका, हाँ, कहेंगे अच्छा, तो खूब इसी पर रगड़ रगड़ के A minus B, B minus C बनाए, दिखाने की कोशिश करेंगे। तो ये जो आपने टट्टी पेशाब जैसा गंदगी कर दिया यहाँ पे, तो ये भी आपके नंबर कटने का कारण बनता है, ये भी आपके नंबर कटने का वजह बनता है, इसकी वजह से आपका नंबर कटेगा। पाँच नंबर के सवाल में चार नंबर दे के एग्जामिनर चल देगा अगले सवाल को चेक करने, समझे ना। तो बुरा मत मानना, मैंने गंदे शब्द का इस्तेमाल किया लेकिन आपके बचाव के लिए किया। तो मैं आपके बचाव के बारे में हमेशा बोलूँगा, सोचूंगा, कहूँगा। अब आपका समझने सुनने का नज़रिया है ना कि आप उसको एक्सेप्ट करोगे किस तरीके से। तो ये गंदगी नहीं होनी चाहिए कॉपियों में, नहीं तो भाई घुमा फिरा के नुकसान तुम्हारा होगा, मेरा तो नहीं होगा। हाँ, तो घुमा फिरा के नुकसान मत कराओ बाबू। हम्म। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, मैं साइड हो जाता हूँ। ले लो, ले लो भाई, तुम्हारे लिए मेहनत हो रहा तो तुम भी सोचोगे ना कि किसी टीचर ने खूब ढंग से रगड़ के पढ़ाया था। अगला सवाल बताता हूँ। मेरे हिसाब से पांचवें चैप्टर का अवकलन का सांतत्य एवं अवकलनीयता जिसका नाम है, उसका सबसे महत्वपूर्ण सवाल इस साल ये होने वाला है। तो जरा इसको सीखिए ना, इसको भी सीखिए और ऐसा सीखिए कि इसके जैसा कोई सवाल आपके सामने दूसरा आ जाए तो उसको भी आप कर लीजिए। तो सीखिए ऐसा, वो संभव सिर्फ मेरे से। आइए देखते हैं।
ई की पावर साइन एक्स का अवकल गुणांक इतना के सापेक्ष ज्ञात कीजिए, कोई बात नहीं। हम एक काम करते हैं, सबसे पहले इसको लिखेंगे वाई वन बराबर, ठीक है, वाई वन बराबर क्या लिखेंगे, ई की पावर साइन एक्स लिख दिया। और एक बात याद रखना चला, जब कभी ई के ऊपर घात हो तो वहां पर लाग लिया जाता है। क्या लाग लिया जाता है? लाग। क्या लाग ले लो, चला लाग, तो जाएगा लाग वाई वन बराबर, देखो बराबर का चिन्ह मेरा इधर उधर भटक रहा था, मुझे ध्यान है कि मैं बोर्ड परीक्षा की कॉपी में लिख रहा हूँ, तो मैं पहले से ही सतर्क रहूं कि मेरा बराबर का चिन्ह इधर उधर भागने न पाए। तो लिखेंगे लाग वाई वन बराबर के ठीक नीचे बराबर ई की पावर, दोनों पक्षों में लाग लिखना है ना, तो फिर देखिए मिस्टेक नहीं होना चाहिए, इतना अभ्यास हो। लाग ई की पावर साइन एक्स, ठीक है, तो लाग वाई वन बराबर लाग ई की पावर साइन एक्स। अच्छा, लाग ई की पावर साइन, साइन को उठा के यहाँ रख सकते हैं, लाग के नियम से साइन आ जाएगा यहाँ पे, तो ये अगली लाइन में होगा, बाकी जैसे है वैसे लिख देते हैं। लाग वाई वन बराबर साइन पहले आ जाएगा, sine x into log e, क्या बच रहा है, लाग ई। तो लाग ई का मान क्या होता है, शायद आपने कभी लाग पढ़ा नहीं, इस नाते लाग को लेकर आप भयभीत हैं। लाग ई का मान होता है वन, क्या होता है, वन होता है। तो अगली लाइन में हम इसकी जगह पर क्या लिखेंगे, वन, तो वन का गुणा साइन में हो जाएगा तो साइन रह जाएगा। तो लाग वाई वन बराबर साइन एक्स, ये कहाँ गया, इसका वैल्यू वन हो गया, वो इसमें गुणा हो गया, ठीक है। यहाँ तक तो एकदम बढ़िया बढ़िया समझ में आया होगा। अब इसके आगे हम अवकलन करने जा रहे हैं, डिफरेंशिएशन करने जा रहे हैं। तो अब दोनों पक्षों का डिफरेंशिएशन करते हैं, तो लाग वाई वन का होता है एक बटे वाई वन, फिर क्या होगा, d y one by d x बराबर के ठीक नीचे बराबर साइन एक्स का अवकलन कास एक्स होगा। अब ये वाला वाई वन का गुणा दाहिने पक्ष में हो जाएगा और ये जहाँ पर है वहीं पर रहेगा, d y one by d x बराबर वाई वन का दाहिने पक्ष में गुणा तो जाएगा वाई वन कास एक्स, ठीक है। अगली लाइन में वाई वन की जगह पर वाई वन का वैल्यू यही वाला ये यहाँ रख देंगे। अगली लाइन में वाई वन की जगह पर वाई वन का मान ये वाला यहाँ रखेंगे, याद रहे ना। तो मैं तो यहाँ डंडा खींच दे रहा हूँ, लेकिन आप बगल में मत लिखना, हर सवाल में बता रहा हूँ। बोर्ड की कॉपी लिख रहे हो तो बगल में बगल में मत जाओ, ऊपर से नीचे जाते रहो जाते रहो जाते रहो, पेज खत्म हो जाए तो पेज पलट के उस पार चले जाओ, लेकिन बाएं दाएं मत जाओ। तो d y one by d x, मैं जा रहा हूँ, मेरी मजबूरी है, मुझे समझाना मुझे दिखाना है। D y one by d x बराबर इस वाई वन का मान यहाँ से ले लो, ई की पावर साइन, ई की पावर साइन एक्स इंटू ये देखो कास एक्स। गलती से इस कास को साइन के बगल में मत लिखना, नहीं तो ये भी घात में बन जाएगा तो गड़बड़ा जाएगा। तो ये नीचे है, ये इसके सम, समानांतर है, ये घात है सिर्फ। अब इसी को बना देंगे हम समीकरण नंबर वन, ठीक है। अभी इस क्वेश्चन का आधा काम हुआ है, आधा को अब पूरा करने के लिए फिर आधा और करते हैं, यानी इसका करते हैं अवकलन। तो इसे लाएंगे यहाँ, लिखो लिख इसको लिखेंगे वाई टू बराबर, लिखेंगे वाई टू फिर बराबर के नीचे बराबर रूट में साइन एक्स। दोनों पक्षों का डायरेक्ट अवकलन कर देंगे, क्योंकि ये ई की पावर है नहीं, तो डायरेक्ट अवकलन करिए, लाग मत लीजिए। तो d y two by d x बराबर रूट में कुछ भी रहे, रूट में कुछ भी रहे, रूट में कुछ भी रहे चला, उसका अवकलन होता एक बटा दो रूट में वही चीज जो पहले से रूट में है, तो क्या होता है एक बटा दो रूट में वही चीज, यानी यही साइन एक्स, ठीक है, इनटू अब रूट को छोड़ के रूट के अंदर घुसो, रूट मतलब करड़ी, करड़ी के अंदर घुसो, कड़ी के अंदर क्या है साइन है, साइन का दोबारा अवकलन होगा तो हो जाएगा कास एक्स। साइन का दोबारा अवकलन हुआ तो क्या हो गया कास एक्स। अब इस कास एक्स का वन में गुणा कर दीजिए, d y two by d x बराबर कास एक्स बटे दो रूट में साइन एक्स, ठीक है। ये समीकरण नंबर दो हो गया, ठीक है। तो ये समीकरण एक और ये समीकरण दो। अब समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देंगे, उसके बाद जो आएगा वही हमारा आंसर आएगा भाई, वही हमारा आंसर आएगा। तो चलिए उसको भी किया जाए।
अब बगल में हम फिर से लाइन खींचते हैं। मैं तो इसके बाद ये, इसके बाद ये बगल में जा रहा हूँ, तुमसे बार बार कर रहा हूँ, तुम मत बगल में जाना, तुम नीचे लिखते जाना, नीचे लिखते जाना, पेज भर जाए तो अगले पेज में जाना, अगल बगल मत भागना भाई, समझे। मुंह में कोई टाफी वगैरह मैं डाल लेता हूँ ना, तो थोड़ा मुझे बोलने में आराम महसूस होता है, इस वजह से। नहीं तो मैं कोई गुटखा, कोई पुकार, कोई ख़राब चीज़ मुंह में डाल के नहीं खाता हूँ। ऑफलाइन ऑनलाइन सामने बैक में कभी नहीं, मतलब मैं, मैंने कभी टच ही नहीं किया है। तो तुम ये मत समझना गुरुजी मुंह में कुछ फालतू चीज़ खा रहे हैं। तो अब लिखेंगे समीकरण एक में दो से भाग देने पर, समीकरण एक भागा दो से, समीकरण एक भागा दो से, ये लिखा एक भागा दो से मतलब एक में दो से भाग देने से, ठीक है। अब एक में दो से भाग देते हैं हम, एक का बायां पक्ष ऊपर रहेगा d y one by d x, फिर दो का बायां पक्ष उसके नीचे रहेगा d y two by d x बराबर। कुछ लड़के ये बराबर चिन्ह गलती से यहाँ लगा देंगे, यहाँ लगा देंगे तो भी ये नियम की धज्जियाँ उड़ाने जैसा उल्लंघन हो जाएगा, नियम का उल्लंघन हो जाएगा। ये यहाँ यहाँ नहीं रहेगा बराबर, ये मुख्य बटा की लाइन है, यहाँ रहेगा बराबर चिन्ह। ये छोटी छोटी बात कोई बताएगा नहीं आपको। हम्म तो अब इसमें इससे भाग देने का यहाँ मैंने लिख दिया। अब दायां पक्ष बटे दायां पक्ष यानी ये ऊपर उसके नीचे ये, तो ए की पावर साइन इंटू कास बटा के नीचे कास बटे दो रूट में इतना, ठीक है। कोई मुश्किल काम नहीं, आसान है। देखो डी एक्स से डी एक्स कट जाएगा, जो बचता है उसको पहले लिखते हैं d y one by d x बराबर के ठीक नीचे बराबर। एंड यहाँ देखिए ये जो दो रूट में नीचे वाला है ये पलट के ऊपर जाएगा और ये कास कास कटना ही कटना है, तो कास कास काट दिया और नीचे वाला ऊपर चला गया यहाँ पे, तो टू रूट में साइन इंटू ई की पावर साइन, टू रूट में साइन एक्स इंटू ई की पावर साइन एक्स, ठीक है। तो ये आपका आंसर है और कुछ नहीं, यही आपका आंसर है, यही आपका सबसे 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 अच्छा आंसर है। मैं साइड हो जाता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, ले लीजिए भाई, ले लिया। चलिए <clears throat> बहुत अच्छी बात है।
अब इसके बाद मैं आपको इस वीडियो का पांचवा सवाल बताऊंगा छह नंबर चैप्टर से, यानी अवकलन के अनुप्रयोग से आपको सवाल बताऊंगा। तो ये सवाल देख करके आपको लगेगा कि आप इसमें फेल हो सकते हैं, मतलब इस सवाल को करने में फेल, सब्जेक्ट में फेल नहीं। तो शांति से एक काम करिए, अभी तक इस वीडियो को आप देख रहे हैं, हो गया लगभग 43 मिनट। तो एक काम करो, वीडियो को रोको, जाओ नल पे ठंडे पानी से मुंह धो, कान उन पर पानी लगा लेना। दो मिनट बाद फिर से आओ, सोच लो कि तुम इस वीडियो को शुरू कर रहे हो, अब तक कुछ भी नहीं देखे, अब शुरू करने जा रहे हो पढ़ने। ऐसी सोच लेके इस वीडियो को देखिए, मैं जो भी बताऊंगा समझ में आएगा, और जैसा मैं कह रहा हूँ करने के लिए वैसा अगर तुम कर दोगे तो वास्तव में तुम्हें आ जाएगा। आज इसी बात पर इस चीज़ को आजमा लो, ठीक है। चलो देखो, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आपको पहले से मालूम होना चाहिए। अभी बताता हूँ क्या चीज़ है, छोटी छोटी चीज़ है। एक घन का आयतन, घन के आयतन का सूत्र आपको पहले से पता होना चाहिए। कक्षा छः सात आठ नौ दस ग्यारह में कहीं ना कहीं जरूर आपसे मिला होगा ये चीज़, ठीक है। नहीं आप एक को याद है तो ये आपकी गलती है, अब मैं अभी बता दूंगा, जान लेना समझ लेना। घन के आयतन का मालूम होना चाहिए सूत्र। फिर बोला पृष्ठ क्षेत्रफल, अब घन के पृष्ठ क्षेत्रफल का भी सूत्र मालूम होना चाहिए। दो गो सूत्र की जानकारी पहले से। फिर उसके बाद क्या है, किस दर से बढ़ रहा है जबकि इसके किनारे की लंबाई बारह है। मतलब इसमें सिर्फ दो सूत्रों की जरूरत है, क्षेत्रफल मतलब घन का पृष्ठ क्षेत्रफल और घन का आयतन। नहीं मालूम है तो कोई टेंशन नहीं, मैं बता देता हूँ। घन का आयतन क्या होता है, आयतन भी बराबर होता है कोर क्यूब, कोर को भुजा कहते हैं, भुजा मान लो एक्स, एक्स क्यूब। घन का पृष्ठ क्षेत्रफल को यस से डिनोट करते हैं, यस सरफेस, ठीक है। तो यस बराबर होता है सिक्स इंटू एक्स स्क्वायर। तो ये आयतन का है और ये पृष्ठ क्षेत्रफल का है। इतना आपको पहले से जानकारी होना चाहिए था, अगर नहीं है तो लिख लीजिए, रट लीजिए, क्योंकि यही सारा चीज़ आपके छठे चैप्टर में है, ठीक है। अब मैं आता हूँ सवाल पे। ये समझिए सवाल कैसा नहीं है, ये पहले से आपकी जानकारी में होना चाहिए था, इस नाते मैंने लिखा। अब मैं इसको मिटा देता हूँ, सवाल करते समय ज़रूरत पड़ेगी तो मैं लिखूंगा वहाँ जहाँ लिखना है, ये मैं मिटा देता हूँ, ठीक है। अब दो लाइन का यह सवाल है, अब इसके अंदर से डेटा फेच करना है। मैं थोड़ा टेक्निकल कंप्यूटर की भाषा में बात कर रहा हूँ। डेटा फेच मतलब डेटा निकाल के रखना है। क्या डेटा? आयतन, में परिवर्तन की दर ये इस दर से बढ़ रहा है, ठीक है ना। तो आयतन V बराबर लिख देंगे कोर क्यूब यानी यक्स का क्यूब है। आयतन को मैंने लिखा एक्स क्यूब क्योंकि ये उसका सूत्र है, एक्स क्यूब मैंने लिख दिया। अब देखिए <coughs> बोला कि आठ घन सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रहा है, यानी आयतन में परिवर्तन की दर कितना दिया है, आठ घन सेंटीमीटर प्रति सेकंड, यानी dv अपान dt बराबर आठ। अब आपको कैसे पता चला कि dv अपान dt लिखना है, बताता हूँ। यही आप भी जानोगे तभी ना करोगे, मैं जानता हूँ तो मैं कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप जानो। देखो बोला ना आयतन, इस नाते मैंने लिखा dv, v से आयतन, वॉल्यूम से आयतन होता है, आठ सेंटीमीटर घन क्यूब प्रति सेकंड है। प्रति का मतलब बटे, प्रति का मतलब बटे सेकंड, सेकंड क्या कहता है, सेकंड का मतलब समय, समय का मतलब टाइम, और टाइम का मतलब टी, इसी वजह से हाँ मैंने टी लिखा। ये संकेत में कह रहा बटे में सेकंड यानी बटे में dt लिखना है, ऐसे पता चलता है। ऐसे आपको फीलिंग आनी चाहिए अंदर से कि यहाँ dt लिखना, dr लिखना, क्या लिखना, टेंशन हो रहा है, कुछ नहीं चला। ये देखो बटे में सेकंड है तो यानी बटे में टी के सापेक्ष अवकलन, तो dv अपन dr का मान आठ, ये मैंने लिख दिया, क्लियर कट हो गया। एंड अब आप जा रहे हैं आगे, इसके दोनों पक्षों का अवकलन आप अपने मन से करो, किसके सापेक्ष करना है ये भी तो पता चलना चाहिए। ये खुद कह रहा है कि प्रति सेकंड की दर से, तो जब प्रति सेकंड मतलब समय के हिसाब से अवकलन करिए भाई दोनों पक्षों का, तो dv अपान dt बराबर एक्स क्यूब का अवकलन t के सापेक्ष हो रहा है तो हो जाएगा three x square into d x upon d t. अगर इसका अवकलन x के सापेक्ष होता तो यहाँ हम इतना ही लिखते, लेकिन इसके सापेक्ष नहीं हो रहा, t के सापेक्ष हो रहा है, इस वजह से हम इसका थ्री एक्स स्क्वायर लिख दिए, लेकिन x का दोबारा करेंगे d x upon d t, जैसे होता ना कि y का अवकलन d y by d x, x का अवकलन तो वन हो जाएगा, लेकिन y का अवकलन d y by d x लिखना पड़ेगा। इसी नाते हमने t के सापेक्ष किया है तो x का अवकलन d x by d t, बाकी इसका थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब इसकी जगह पे इसका वैल्यू यहाँ से उठा लो, इसका मान यहाँ से ले लो आठ, बराबर तीन x square d x by d t. तीन एक्स स्क्वायर को लेके भाग जाओ बाएं पक्ष में, आठ बटा तीन एक्स स्क्वायर बराबर d x by d t. ठीक है, ये समीकरण नंबर वन बना लो। ठीक है बाबू, अब क्या होगा, अब क्या होगा, ये देखो किनारे की लंबाई बारह है, तो डेटा फेच करो, एक्स बराबर बारह दिया था। ठीक है, किनारे की लंबाई बारह सेमी, एक्स बराबर बारह, तो बाबू यहीं पे एक्स का मान बारह रख दीजिए ना। हम्म, यहीं पे एक्स का मान बारह, तो आठ बटे तीन गुणे बारह का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर यानी बारह का स्क्वायर बराबर d x by d t. अब मैं एक काम करता हूँ, ये जो मैं घेर दे रहा हूँ ना, ये घेरा मैं यहाँ जो लिखूँगा ये समझाने के लिए है। आप अपनी कॉपी में बगल में इसे कोना में घेरिएगा मत, आप नीचे जाइएगा, सीधे नीचे लिखते जाइएगा, भर जाएगा कॉपी, बदल दीजिएगा पन्ना। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस गुणे तीन, आठ बटे तीन गुणे एक सौ चौवालीस बराबर डी एक्स बटा डी टी। तो बाबू बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होता है, तो आठ से एक सौ चौवालीस काटिए, आठ से काटिए, एक बटे तीन गुणे आठ से काटिए, आठ कम आठ, छः बच्चा चौंसठ, आठ अठारह चौंसठ, ठीक है, बराबर डी एक्स बटा डी टी। अठारह तिया चौवन, एक बटे चौवन आ गया, क्या चीज़, डी एक्स बटा डी टी का मान। लेकिन हमें ये नहीं निकालना है ना, पूछ रहा कि पृष्ठ क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है, पृष्ठ क्षेत्रफल का आंसर बताना था। अच्छा, तो उसको बगल में निकालते हैं। तो पृष्ठ क्षेत्रफल एस बराबर क्या होता है, सिक्स एक्स स्क्वायर। एस मतलब सरफेस, एस का फुल फॉर्म क्या है, सरफेस एरिया। तो इसी को पृष्ठ क्षेत्रफल से हम लोग डिनोट करते हैं। तो ये सूत्र है। अब इसके दोनों पक्षों का हम डिफरेंशिएशन करेंगे टी के सापेक्ष, ठीक है ना। तो d s upon d t बराबर छः दूनी बारह x into d x upon d t. यहाँ d x upon d t क्यों आया, क्योंकि हमारा अवकलन जो हो रहा है वो टी के सापेक्ष, और ये क्या लिखा है एक्स। अगर एक्स के सापेक्ष होता तो ये चीज़ यहाँ नहीं लिखते, सिर्फ अवकलन बारह एक्स होता, लेकिन हमने टी के सापेक्ष अवकलन किया, इस नाते छः दूनी बारह एक्स, एक्स का दोबारा करेंगे d x upon d t, and अब वैल्यू पुट करेंगे, आंसर आ गया।
देखो D S upon D T बराबर बारह गुणे एक्स, एक्स का मान यहाँ से ले लो बारह गुणे D x upon D T का मान यहाँ से ले लो, D x upon D T का मान एक बटे चौवन, एक बटे चौवन। तो छः से काटो, छः दूनी बारह, छः नवा चौवन, फिर तीन से काटो, तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ, तो चार दूनी आठ बटे तीन, डी एस बटा डी टी बराबर आठ बटे तीन। देखो क्या चीज़ पूछ रहा है, पृष्ठ क्षेत्रफल ना, तो जब क्षेत्रफल का आंसर देंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर लगाएंगे। क्या लगाएंगे? सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति सेकेंड। ये हुआ आंसर। अब मैं बता दूं जानकारी के लिए कि कब स्क्वायर लगाते हैं, कब क्यूब लगाते हैं, कब सेंटीमीटर पे स्क्वायर लगेगा, कब क्यूब लगेगा, बताता हूँ। आयतन बताना रहेगा, अगर यही निकालते हम डी वी बटा डी टी, तो यहाँ क्यूब लगाते हैं। आयतन का आंसर देने वाला मात्रक क्यूब होता, तीन घात। क्षेत्रफल, पृष्ठ क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठ, इन तीनों का आंसर देने वाला मात्रक होता है स्क्वायर, यानी दो घात। तो ये जानो, मैंने इस वीडियो में जो चीज़ें बताई है नाप तोल के बताई है कि जिसने मुंह धो करके वीडियो दोबारा देखा होगा उसको ज़्यादा समझ में आया होगा। जो बिना मेरी बात माने रजाई में घुस के करवट लगा के तकिया के सहारे मुंडी लटका के देखा होगा ना, वो आधा अधूरा ज्ञान लेकर के वीडियो ख़त्म कर देगा। तो आज की वीडियो देख देख करके आप लोग पांच सवाल सीखे, और ये पांच सवाल के मदद से मैं चाहता हूं कि आप पंद्रह सवाल करें। मैंने पहला सवाल जैसे बताया वैसा ही आप किताब में, क्वेश्चन बैंक में कहीं भी खोजिए तीन सवाल, खुद से उस पर वार कीजिए, खुद से उसको करिए। अगर सफलता मिलती है तो जान लीजिए कि आप मेरे से सीख गए, और ये भी जान लीजिए कि आप बोर्ड परीक्षा के लिए अच्छे तैयारी में हो। और अगर नहीं कर पा रहे हो ना तो बर्बादी का दिन शुरू। कोई बात नहीं, मैं अपशब्द नहीं बोलूँगा, आपके लिए बुरा नहीं बोलूँगा, आपके लिए अच्छा बोलूँगा, बढ़िया बोलूँगा। और आप मेरी बातों पर अमल करेंगे तो फ़ायदा आप ही को होगा, नुकसान तो वो भी आप ही को होगा। नुकसान अगर होगा तो आपको, फ़ायदा हुआ तो आपको। मेरा काम था वीडियो के माध्यम से आपको ज़्यादा से ज़्यादा बात बताना, ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देना, तो मैंने दिया, बताया। और अभी तक जो बच्चा मेरी वीडियो को सुन रहा, समझ रहा है, आलसी है, इस वीडियो को बंद भी नहीं कर रहा है, तो उसको मेरी तरफ से ढेर सारा आशीर्वाद कि भाई तुम वास्तव में मेरी वीडियो से कुछ सीखते हो, समझते हो और आगे बढ़ने के लिए तैयार हो। बाकी एक पुण्य का काम कीजिए, जैसे जो पैसा वाला होता है वो गरीबों में पैसा बांटता, खाना बांटता, कपड़ा बांटता, वस्त्र बांटता है, रजाई, कंबल या मफलर, टोपी जो भी उसको होता है बांटता है। कोई और पैसा वाला होता है वो कथा वार्ता करा लेता है, भागवत करा लेता है, ठीक है, भंडारा कर लेता है, अलग अलग तरीके से लोग लोगों की मदद करते हैं, गरीबों की, कमज़ोरों की, बेसहारों की। तो आपके पास तो धन अभी है नहीं, आप छात्र हो, तो आप किसकी मदद कर सकते हो? पुण्य का काम कर सकते हो। आप उसकी मदद कर सकते हो जो छात्र पढ़ाई में बिल्कुल कमज़ोर है। उसको आप चाहो तो खुद से एक दो सवाल समझा सकते हो। अगर खुद से समझाने के लिए समय नहीं है आपके पास, तो मेरी वो वीडियो उसको व्हाट्सएप पे शेयर कर देना जो आपको बड़ा अच्छा लगता है, जो आपको बहुत ज़्यादा समझ में आता है। हो सकता है कि आपके वीडियो भेजने से वो लड़का भी पढ़ना शुरू कर दे जो लड़का बेकार था, कमज़ोर था, घूम रहा था, अपने आप को फेल मान करके अभी और ज़्यादा घूमना शुरू कर दिया था। उसको वीडियो भेजिए, वो पढ़ेगा, इसी साल पास होगा, तो वो खुद से आपको धन्यवाद देगा। वो तो आपसे मिलेगा जुलेगा हमेशा, आपको कहेगा कि भाई तुमने भेज दिया, नहीं तो मेरा इस साल तो फेल ही लिखा था। तो आपको तो तत्काल रिस्पांस देगा। लेकिन कहते हैं ना कि पुण्य का काम, तो ये पुण्य का काम भी आप उसी बहाने कर लेंगे, ठीक है। तो मदद करना का मतलब ये थोड़ी है कि रुपया पैसा धन दौलत दे के ही किसी का मदद किया जाता है। ये भी एक तरीके का मदद है, ये भी एक तरीके का पुण्य का काम है। तो करिए, भगवान आप ऊपर से देख रहा, सोचेगा चल यार इसको और अच्छे नंबर से पास करा दे, समझ गए ना। तो दूसरे की भलाई में ही आपकी भलाई है। शेयर करिएगा सबको, दस बीस लोगों नहीं यार, एक दो लड़का को बस। हर स्टूडेंट सिर्फ एक के दो लड़का का मदद करे, बहुत मदद हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई अगर मेरे बातों से किसी को ज़्यादा हर्ट फील हुआ हो, कमेंट में लिखेगा ये लड़का लिखा था सर आप बहुत बतियाते हैं, तो उसकी बात का मैंने ध्यान रखा, वीडियो के शुरुआत में नहीं बतियाया हूँ, आखिरी में बतिया रहा हूँ। तो हो सकता है भाई इस तरह की बातें उसको अच्छी नहीं लगती हों, इस नाते मैं लास्ट में बोल रहा हूँ। भाई लास्ट में जो लोग होंगे वो बहुत ही धैर्यवान होंगे, बहुत ही पेशेंस उनके अंदर होगा, वे लोग मेरी बात सुनेंगे, समझेंगे, उसका रिप्लाई करेंगे। अगर वो लड़का इस वीडियो को देख रहा तो कमेंट में लिखेगा कि सर मैंने ही कहा था कि आप बहुत बतियाते हैं, ठीक है। खैर मैं नाम नहीं याद रखता हूँ, मैं इग्नोर करता हूँ छोटी छोटी बातों को। Thank you.